पोकेमोन वर्ड में काफी सारे लजेंडरी ट्रियो से बट इसका मतलब यह नहीं है कि ट्रियो का हर एक मेंबर एक वली पाउरफुल हो ट्रियो का एक मेंबर काफी स्टॉंग हो सकता है और दूसरा उससे वीक हो सकता है इसी तरह से आज हम हर एक लेजेंडरी ट्रियो से स्टॉंगेस्ट मेंबर को देखने वाले हैं मतलब उन तीनों में से सबसे स्टॉंग कौन है वो देखेंगे वीडियो काफी interesting होगी like करना मत भूलना चालको subscribe करके bell icon को ओल पर set करदेना अब वीडियो को start करते हैं let's get started सबसे पहले start करते हैं canto region से canto region में legendary birds आते हैं जो की है artycono, maltres और zabdoze तीनो ही काफी strong और iconic है बट तीनों में से सबसे strong होगा zabdoze अब आर्टी कुनो की टाइपिंग आईस और फ्लाइंग टाइप है, मॉल्टरेस की टाइपिंग फायर और फ्लाइंग टाइप है, जैब डोस की टाइपिंग इलेक्ट्रिक और फ्लाइंग टाइप है, सबको यह तो पता ही होगा कि इलेक्ट्रिक टाइप फ्लाइंग टाइ लेजेंडरी बीस्ट्रियो यानि की एंटे राइकोव और स्वीकून तीनों ही काफी स्ट्रॉंग पोकीमॉन है और इनके बेस्टाइट एक वल है बट अगर गेम के इसाप से देखा जाये तो राइकोव काफी जाधा स्ट्रॉंग है बाकी दोनों के मुकाबले पर एनमे की बात करी जाय तो एनमे में स्वीकून को जादे इंपोर्टेंस दी जाती है हालाकि पोकीमॉन जैर्णिस में उसको कुछ पोकीमॉन हंटर्स ने कमसूर कर दिया था और गोस को पकड़ लेता है बट उससे पहले हमें स्वीकून काफी बार एनमे में देखने को मिला था एए कोई भी Pokemon उसके उपर एक attack भी नहीं कर पाया है तो हाँ मेरे according legendary beast trio का सबसे strongest members वीकून होगा next आता है hoin region से regi trio यानि की ice type का regi ice rock type का regi rock और steel type का regi steel well इन तीनों में सबसे weak regi rock है क्योंकि ये pure rock type Pokemon ने इसकी 4 weaknesses है जबकि एक defensive Pokemon है ना कि attacking Pokemon ये चीज़ इसको अपने आप useless बना देती है अब regi ice और regi steel में मेरे according जादा strong regi steel है इसी तरह से regi ice के भी 4 weaknesses है बट उसके attack stat थोड़े अच्छे है और बात करें regi steel के तो इसके सिफर सिफ तीनी weakness है ये attack और defense दोनों में balanced है और हाँ anime में भी इसको काफी strong दिखाय गया था तो मेरे according इन तीनों में सबसे strong regi steel है नेक्स्ट है weather trio फानली एक काफी strong trio आता है इस trio के तीनों members one of the strongest Pokemon है Pokemon World के कायोगर एक water type Pokemon है ग्राउडाउन एक ground type Pokemon है वहीं पर रेकवाजा एक dragon और flying type Pokemon है प्लस ग्राउडाउन और कायोगर के पास primal form से जिसमें जाने के बाद इन दोनों के base stat 100 points से बढ़ते है और ग्राउडाउन की typing change होकर fire और ground type बन जाती है वहीं पर रेकवाजा के पास mega evolution है वैल अब इन तीनों में सबसे strong Pokemon को decide करना बहुत जादा easy है जो की होगा रेकवाजा रेकवाजा के पास base form में dual typing है जबकि बाकी दोनों के पास single typing है ग्राउडाउन और कायोगर को अपने primal form में जाने के लिए एक special orb की ज़रूरत होती है वहीं पर रेकवाजा सिफ dragon ascend move का यूज़ करके अपने mega evolution में जा सकता है रेकवाजा के base stat इन दोनों से 10 points ज़ादा है रेकवाजा इस ट्रियो का master है और बस इतना इनी रेकवाजा इन दोनों के बीच में होने वाली fight को भी रोकता है और दोनों को handle करता है जिससे definitely ये clear हो जाता है कि रेकवाजा इन दोनों से कहीं ज़ादा strong है नेक्स्ट आता है सीनो रीजन से creation trio ये एक और काफी ज़ादा powerful trio है इस trio में आते हैं डियालगा जो कि steel और dragon type pokemon है पालकिया जो कि water और dragon type pokemon है और finally giratina जो कि ghost और dragon type pokemon है इन तीनों में सबसे बिकार typing पालकिया की है तीनों pokemon के पास origin form है जिसमें जाने के बाद ये काफी ज़ादा strong हो जाते हैं और anime में भी आपने देखा होगा कि पालकिया डियालगा के सामने weak लग रहा था तो यहाँ पर main battle डियालगा और giratina के बीश में होगी मेरे according इन दोनों में giratina ज़ादा strong है काफी जगा पर ये भी बताया गया है कि giratina अपने full power पर even arces के power को भी match कर सकता है तो इसके सामने डियालगा का क्या होगा तो हाँ definitely यहाँ का strongest pokemon giratina है नेक्स्ट है लेग guardian trio यानि की as self yuxi और messprit tino की tapping psychic type है और tino के best add भी बिलकुल same है तो यहाँ पर decide करना काफी difficult होगा कि कौन सबसे strong है पर देखा जाये तो मेरे according as self सबसे strong pokemon होगी नेक्स्ट है यूनोवा रिजन से टाओर trio ये एक और काफी strong trio है इसमें आता है dragon और electric type pokemon zackrome dragon और fire type pokemon rashiram और dragon और ice type pokemon qram qram rashiram या फिर zackrome के साथ fuse होकर black qram या फिर white qram बन सकता है तो अब देखते हैं कि इन में सबसे strong कौन है वैल इसका answer हमें खुद anime में देखने को मिल गया है anime में normal qram और rashiram की fight होती है जहाँ पर rashiram काफी easily हार जाता है फिर qram rashiram को absorb करके white qram बन जाता है तभी वहाँ पर zackrome आ जाता है और white qram और zackrome की fight होती है और end में zackrome white qram को हरा भी देता है जहाँ पर rashiram उसको base form में नहीं हरा पया था zackrome ने white qram को हरा दिया था तो हाँ zackrome rashiram और qram से कहीं ज़्यादा powerful है नेक्स्ट है कैलोस रीजन से औरा trio इसके मेंबर से जाइगार्ड येवेल्टल और जर्नियस जर्नियस एक प्योर फैरे टाइप पोकेमोन है येवेल्टल की टैपिंग डार्क और फ्लाइंग टाइप है भले यहाँ पर जर्नियस दोनों मेंबर्स पर एडवांटेज रखता है बट यहाँ का strongest पोकेमोन होगा जाइगार्ड जाइगार्ड के पास 5 फर्म से जो की है जाइगार्ड कोर, जाइगार्ड सेल, जाइगार्ड 10 परसेंट फर्म, जाइगार्ड 50 परसेंट फर्म और इसका सबसे strong फर्म जो की है जाइगार्ड का complete फर्म जिसमें इसके base stat 708 है जो की ये वेल्टल और जर्नियस दोनों से जादा है इतना इने इसने पूरे कैलोस को अकेले हरा दिया था तो definitely इसकी power काफी जादा है जर्नियस और ये वेल्टल से और ये इस ट्रियो का master भी है आगे बढ़ते हैं अलोला के तरफ अलोला का trio है light trio जिसमें सबसे पहला आता है psychic और ghost type pokemon lunala next है psychic और steel type pokemon solgaleo और last है pure psychic type pokemon necrosma इस ट्रियो का case बिल्कुल tower trio के तरह है necrosma solgaleo के साथ fuse होकर dusk main necrosma बन सकता है जिसमें इसकी tapping psychic और steel type है अगर ये लुनाला के साथ fuse होता है तो ये psychic और ghost type का pokemon dawn wings necrosma बन जाएगा तो क्योंकि ये इन तिनों के individual नहीं बलकि fusion form से है तो हम इनको count नहीं करेंगे बट इसके अलावा necrosma के पास एक और special form है जो कि है ultra necrosma इस form में इसकी tapping psychic और dragon type बन जाती है और इस form में ये pokemon world का one of the strongest pokemon बन जाता है इस form में जाने के बाद anime में ultra necrosma ने काफी बार soul galio और lunाला को handle किया है साथ में ये अपने body के किसी भी पार्ट से laser beam निकाल सकता है और अगर कोई चीज उसके contact में आ जाती है तो वो तुरन जल जाएगी बढ़ते हैं गला रिजन के तरफ यहां पर हमारा लास्ट रियो आता है जो कि है जेशन जमजेंटा और इटर्नेटर्स जेशन एक fairy type Pokemon है जिसके पास crown sword form है इस form में इसके tapping fairy और steel type हो जाती है जमजेंटा एक fighting type Pokemon है इसके पास crown steel form है जिसमें इसके tapping fighting और steel type हो जाती है अपने full power में इनके base stat 720 होते हैं जो कि काफी अच्छे stats हैं पर ये इटर्नेटर्स के आस पास भी नहीं आते इटर्नेटर्स एक poison और dragon type Pokemon है जेन 8 गलार से नॉर्मली इसके base stat 690 होते है पर इसके पास इटर्ना मैक्स form है जिसमें जाने के बाद इसके base stat 1125 हो जाते हैं ये सबसे पहला और एक लौता Pokemon है जिसके base stat 1000 से जादा है और इतने base stat Pokemon वर्ड में किसी के भी नई है तो definitely game के according तो ये सबसे strong होगा ही पर anime के अंदर भी इटर्ना मैक्स इटर्नेटर्स हमें दिखाया गया था और इसको हराने के लिए लुकारियो, सिंड्रे, जेशन और जमजेंटा अपने crown sword और crown shield form में आते हैं और ये सब मिलकर इटर्ना मैक्स इटर्नेटर्स को हराते हैं तो आप इटर्ना मैक्स इटर्नेटर्स की power का अंदासा लगा सकते हो कि इन सारे Pokemon को इसको मिलकर हराना पड़ा तो definitely ये सबसे strong Pokemon होगा इस trio का वेल तो गाइस यही था आज के इस वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आईए तो लाइक करना मत भूलना साथ में चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ओल पे सेट कर देना एंड दुबारा मिलेंगे एक और ऐसे वीडियो के साथ अंटिल रैन पीस आउट